प्रश्न संख्या चार, दो किलोग्राम पाँच सौ ग्राम मिठाइयाँ एक पैकेट में है, इस तरह के बारह पैकेट जॉन के पास है। रामू इसे आठ पैकेटों में रखना चाहता है, एक पैकेट में कुल कितनी मिठाइयाँ रखनी होगी? तो प्रश्न चार, तो प्रश्न चार में कह रहा है कि दो किलोग्राम पाँच सौ ग्राम मिठाइयाँ एक पैकेट में है, तो इस तरह के बारह पैकेट जॉन के पास है। तो देखिए एक पैकेट में कितना मिठाई है, दो किलोग्राम, दो किलोग्राम पाँच सौ ग्राम, ठीक है। तो दो किलोग्राम पाँच सौ ग्राम मिठाई एक पैकेट में है, तो बारह पैकेट में कितना होगा, तो बारह से गुना करेंगे तो बारह पैकेट में कितना मिठाई होगा, क्योंकि एक पैकेट में है दो किलोग्राम पाँच सौ ग्राम मिठाई, तो बारह पैकेट में पहले निकालना होगा कि कुल मिठाई कितना है बारह पैकेट में, ठीक है। क्योंकि कह रहा है कि इस तरह के बारह पैकेट जॉन के पास है, तो कुल कितना मिठाई होगा, तो गुना कर देंगे। तो देखिए शून्य गुना दो शून्य, शून्य गुना दो शून्य, पाँच गुना दो दस, पाँच दूना दस, हाथ में रहा एक, अब इससे दो दूना चार एक पाँच, पाँच यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए एक से गुना करेंगे तो शून्य गुना एक शून्य, शून्य गुना एक शून्य, पाँच गुना एक पाँच यहाँ पे लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे हो चुका है। देखिए एक अंक छोड़ के लिखते हैं दाईं ओर से, और इस अंक के सामने तक हो गया। अब पाँच गुना एक पाँच यहाँ पे लिखेंगे, इसके नीचे दो गुना एक दो यहाँ पे लिखेंगे, इसको जोड़ देंगे तो हो जाएगा। यहाँ पे ग्राम लिख लेंगे, तो इसको जोड़ देंगे, तो इसको जोड़ेंगे शून्य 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 पाँच पाँच दस दो एक तीन, यानी तीस किलोग्राम, यहाँ पे किलोग्राम लिख देंगे। देखिए किलोग्राम के सामने तो तीस किलोग्राम शून्य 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 ग्राम, तो तीस किलोग्राम मिठाई कुल मिला के है, जो कि बारह पैकेट में बंद है, ठीक है। तो अब कह रहा है यहाँ पे दो किलोग्राम पाँच सौ ग्राम मिठाइयाँ एक पैकेट में है, इस तरह के बारह पैकेट जॉन के पास है, तो कुल मिठाई तो निकल गया। अब रामू जो है, रामू इसे आठ पैकेटों में रखना चाहता है, यानी आठ पैकेट में इसको हटाना चाहता है। तीस किलोग्राम मिठाई को आठ पैकेटों में रखना चाहता है, क्योंकि ये तो बारह पैकेटों में पहले से बंद है, एक पैकेट में इतना है, ठीक है। जब अब आठ पैकेटों में हटाने के लिए और ज़्यादा मिठाई एक पैकेट में रखना होगा, तो हम क्या कर देंगे, आठ आठ से तीस किलोग्राम शून्य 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 ग्राम को भाग देंगे, ठीक है। यानी आठ से तीस किलोग्राम शून्य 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 ग्राम को भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, आठ तिया चौबीस, दस में से चार गया छः, दो में से दो गया शून्य, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पे किलोग्राम में और कोई अंक नहीं बचा और कोई संख्या नहीं है, तो यहाँ पे किलोग्राम लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए ग्राम वाला यानी शून्य यहाँ पे आएगा, तो ये हो गया साठ, तो आठ सते आठ सते छप्पन होता है, तो आठ सते छप्पन यहाँ पे लिखेंगे। दस में से छः गया चार, पाँच में से पाँच गया शून्य, फिर से शून्य लाएंगे यहाँ पे, तो आठ पचे चालीस, आठ पचे चालीस। अब अब देखिए एक शून्य और है, ठीक है, तो एक शून्य यहाँ पे लिखेंगे तो उसके बदले यहाँ पे एक शून्य देना होगा। तो ये हो गया तीन किलोग्राम सात सौ पचास ग्राम, सात सौ पचास ग्राम, ठीक है। तो तो आठ पैकेटों में रखने के लिए एक पैकेट में कुल कितनी मिठाइयाँ रखनी होगी, तो एक पैकेट में कितना रखना होगा, तीन किलोग्राम सात सौ पचास ग्राम। यानी जब बारह पैकेट में था तब एक पैकेट में कितना मिठाई था, दो किलोग्राम पाँच सौ ग्राम। लेकिन जब सारा मिठाई को आठ पैकेट में रखना है तो हर एक पैकेट में रखना होगा तीन किलोग्राम सात सौ पचास ग्राम मिठाई। तो लिखेंगे अतः अतः एक पैकेट में एक पैकेट में तीन किलोग्राम सात सौ पचास ग्राम मिठाइयाँ रखनी होंगी। तो एक पैकेट में तीन किलोग्राम सात सौ पचास ग्राम मिठाइयाँ रखनी होगी। तो प्रश्न में कह रहा है कि एक पैकेट में कुल कितनी मिठाइयाँ रखनी होगी, तो एक पैकेट में कितना मिठाइयाँ रखनी होंगी, तीन किलोग्राम सात सौ पचास ग्राम। तो क्या करेंगे, पहले पहले हम दो किलोग्राम पाँच सौ ग्राम को बारह से गुना करेंगे, फिर जो आएगा उसको आठ से भाग दे देंगे, ठीक है, तब जाके उत्तर आ जाएगा। तो इस तरह हम इसको हल करेंगे।
प्रश्न पाँच, यदि एक टीन में पंद्रह लीटर पाँच सौ मिलीलीटर तेल है तो इस तरह के सात टीन में कुल कितना तेल है? प्रश्न पाँच, यदि एक टीन में पंद्रह लीटर पाँच सौ मिलीलीटर तेल है तो इस तरह के सात टीन में कुल कितना तेल है? तो एक टीन में तेल दिया हुआ है, सात टीन में निकालना है। तो देखिए तो क्या करेंगे, पंद्रह लीटर पाँच सौ मिलीलीटर, पंद्रह लीटर पाँच सौ मिलीलीटर को सात से गुना करेंगे, सात से गुना करेंगे, ठीक है, क्योंकि एक टीन में इतना मिलीलीटर तेल है तो सात टीन में कितना तेल होगा, तो सात से गुना कर देंगे। तो देखिए शून्य गुना सात शून्य, शून्य गुना सात शून्य, सात पचे पैंतीस, हाथ में रहा तीन, तो हाथ में रहा तीन तो इधर जाएगा। अब सात पचे पैंतीस, पैंतीस में तीन जोड़ेंगे तो अड़तीस, हाथ में रहा तीन, सात गुना एक सात, सात तीन दस, यानी एक सौ आठ, ठीक है। तो इसका उत्तर आ चुका है, ये मिलीलीटर में हो गया और ये लीटर में, तो 108 लीटर, देखिए लीटर के नीचे लीटर लिखेंगे, मिलीलीटर के नीचे मिलीलीटर, तो 108 लीटर 500 मिलीलीटर तेल सात टीन में है। तो सात टीन में कुल कितना तेल होगा, 108 लीटर 500 मिलीलीटर, क्योंकि एक टीन में है 15 लीटर 500 मिलीलीटर, तो सात टीन में कितना तेल होगा, 108 लीटर 500 मिलीलीटर। तो हम लिखेंगे यहाँ पे अतः सात टीन में, सात टीन में 108 लीटर 500 मिलीलीटर, 108 लीटर 500 मिलीलीटर तेल है, ठीक है। तो सात टीन में कितना तेल है, 108 लीटर 500 मिलीलीटर, तो इसका यही उत्तर है एक सौ, एक सौ आठ लीटर 500 मिलीलीटर। प्रश्न संख्या छः, चार धावकों ने रेल रेस में बराबर बराबर रेले रिले रेस में बराबर बराबर दूरियां तय की। यदि कुल तय की गई दूरी एक किलोमीटर 600 मीटर है तो प्रत्येक धावक ने कितनी दूरियां तय की?
तो प्रश्न छः, तो देखिए चार धावक ने रिले रेस में बराबर बराबर दूरियां तय की, तो एक किलोमीटर 600 मीटर है कुल दूरी, चारों जो तय किया है एक किलोमीटर 600 मीटर। तो प्रत्येक धावक ने कितनी दूरियां तय की, तो चार धावक, तो चार से भाग दे देंगे किसको, एक किलोमीटर, एक किलोमीटर 600 मीटर को, ठीक है, क्योंकि प्रश्न में कह रहा है कि कुल तय की गई दूरी है एक किलोमीटर 600 मीटर और चार धावकों ने बराबर बराबर दूरियां तय की है, तो चार से भाग देंगे तभी पता चल जाएगा कितना दूरी एक धावक ने, प्रत्येक धावक ने तय किया है। तो देखिए एक तो लगेगा नहीं चार से, तो शून्य बार में लगाएंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे शून्य, तो चार गुना शून्य शून्य, ठीक है। तो देखिए एक तो लगेगा नहीं चार से, इसीलिए शून्य बार में लगाएंगे, तो चार गुना शून्य कितना होगा, शून्य, तो एक में से शून्य गया एक, ठीक है। अब कोई संख्या नहीं बचा है किलोमीटर में, तो यहाँ पे किलोमीटर लिख देंगे, यानी शून्य किलोमीटर। अब छः को यहाँ लाएंगे, देखिए मीटर वाला ला रहे हैं, छः को यहाँ, तो चार चौक सोलह, चार से सोलह यहाँ पे हो गया है, तो चार बार में लगेगा, यानी चार चौक सोलह, सोलह में से सोलह गया शून्य, दो शून्य बचा, तो एक शून्य उतारे नहीं लग रहा है तो उसके बदले एक शून्य देंगे, फिर एक शून्य उतारे नहीं लग रहा है तो उसके बदले एक शून्य देंगे, यानी शून्य किलोमीटर चार सौ मीटर, ठीक है। तो इसका उत्तर कितना आ गया, शून्य किलोमीटर चार सौ मीटर, यानी सिर्फ चार सौ मीटर हम कह सकते हैं, क्योंकि शून्य किलोमीटर है तो इसका कोई मतलब नहीं हुआ। तो क्या आया, सिर्फ चार सौ मीटर। तो हम लिखेंगे इसका उत्तर, अतः अतः प्रत्येक धावक ने प्रत्येक धावक ने 400 मीटर की दूरी 400 मीटर की दूरी 400 मीटर की दूरियां तय की।
ठीक है, तो प्रश्न में कह रहा था कि एक किलोमीटर 600 मीटर कुल दूरी है, उसको चार धावक ने तय किया है बराबर बराबर दूरी, तो चार से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, शून्य किलोमीटर 400 मीटर। तो देखिए एक किलोमीटर और मीटर का भागा है, ठीक है, इसलिए किलोमीटर में जो है जितना से लगा उतना ही लिखेंगे, तो ये शून्य किलोमीटर हो गया। और यहाँ से उतारना शुरू किया तो अब मीटर में चला गया चार, चार चौक सोलह, फिर दो शून्य है तो दो शून्य दे दिए हैं, तो 400 मीटर, यानी सिर्फ 400 मीटर आया है, क्योंकि शून्य किलोमीटर का कोई मतलब नहीं हुआ। तो प्रत्येक धावक ने 400 मीटर की दूरियां तय की।